हरिद्वार से बिचपड़ी लोट रहे कावड़ियों की टोली को सोमवा रात करीब एक बजे बरवाला के बिचपड़ी ससोद गाउं के बीच पावड़ा मोर पर ट्रक ने कुचल दिया, जिसमें तीन की मौत हो गई और साथ घायल हो गई घायलों को देर रात शहर के अलग-अलग स्पतालों में भरती करवाया गया है डाबडा चोक के पास एक नीचे अस्पताल में घायलों के साथ पहुँचे हादसे के परत्यक्ष दर्शी कावड़ीय संदीप ने बताया कि पिछले 6-7 साल से लगातार कावड़ लेने के लिए हरिद्वार जा रहे थे इस बार गाउं से करीब 17 कावड़िये गए थे हम सभी भोले नात की धुन में थे नाचते गाते हुए डाब कावड़ लेकर बिछपड़े गाउं के करीब पहुच ही चुके थे पिकप गाड़ी के साथ साथ तीन अलग अलग बाईक पर कावड़िये और हैलपर सवार हो गाउं के और बढ़ रहे थे चंडिगड बरवाला रोड़ पर गाउं से करीब आधा किलोमीटर पहले सरसोथ बिछपड़ी मौन पर पहुच चुके थे मैं आगे वाली बाईक पर सवार था कि अचाना के ट्रक तुफान की तरह काल बन कर आया और पीछे आ रहे बाईक सवार कवड़ियों और हैलपर को कुचलता हुआ निकल गया साथियों के चीख पुकार सुनकर दिल देहल गया था कुछ समझ नहीं आ रहा था घटना की सूचना मिलने पर ग्रामिन मदद को पहुच गए थे एक एक करके घायलों को नीजी वाहनों की मदद से पहले बरवाला फिर हिसार शहर के वीविन अस्पतालों में दाखिल करवाया गया हाथसे में अलग अलग परिवारों के इकलोते दो चिरागों सही तीन की मौत हो गई ये अमारे बच्चे जो कावड लेने के लिए गए हुए थे और रात को लग बग पोने एक बारा बज़े बिल्कुल गाओं के साथ में आ गे थे गाओं के अंदर घुसी गए थे आप ये मानों पीछे से ट्रक आया और इन तीन बच्चों को तो मिलब ट्रक उपर सट गया और एड़ दा स्पोर्ट इनकी डथ होगी और दो बच्चे सीरियस हैं वो ऑस्पिटल में एडिमिट हैं और चार पांच को छोटे आई हैं आपको हमारे पास करीब बारा उजे एक्सिडेंट की सुचना मिले थी तो मोके पे गए तो तीन जो कारोड लेके आए थे वो मोके बेड़ हो गए और तीन गाय लवस्ता में थे जिनको ऑस्पिटल में डिमिट करवा दिया गया उनके घर